हेलो दोस्तों, टाटा मोटर्स ने ग्राहकों को एक खुशखबरी दी है। टाटा ने भारतीय मार्केट में अपनी दमदार लुक वाली दो नई एसयूवी लॉन्च कर दी है। दोस्तों, टाटा की पॉपुलर एसयूवी safari और harrier के न्यू जनरेशन मॉडल 17 अक्टूबर को लॉन्च किए हैं। दोनों गाड़ियों के लग्जरी इंटीरियर और तगड़े Features को देखते हुए कंपनी ने कीमत काफी कम रखी है। दोनों एसयूवी में एक जैसा अपडेटेड डीजल इंजन सेटअप दिया गया है, जिससे इनका माइलेज ज्यादा है। कंपनी का दावा है कि दोनों कारें 16 किलोमीटर पर लीटर से ज्यादा का माइलेज देती हैं। इनमें लेवल टू एडीएएस और सेवन एयरबैग जैसे सेफ्टी Features दिए गए हैं। 2023 tata safari और tata harrier में पहले की तरह 2.0 लीटर का फोर सिलेंडर डीजल इंजन दिया गया है, जो 170 पीएस की मैक्सिमम पावर और 350 नैनोमीटर्स का पीक टॉर्क जनरेट करता है। इंजन को सिक्स स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक गियरबॉक्स के साथ ट्यून किया गया है। दोस्तों, नई tata safari और tata harrier की कीमत देखा जाए तो वर्तमान में नई safari की एक्स शोरूम कीमत 15.85 से 25.21 लाख रुपए के बीच है। इसका मुकाबला MG Hector plus, Mahindra XUV 700, Mahindra Scorpio और हुंडई अल्कजार से रहेगा। वहीं tata harrier की वर्तमान एक्स शोरूम कीमत 15.20 से 24.27 लाख रुपए के बीच है। सेगमेंट में इसका मुकाबला Mahindra XUV 700, MG Hector, Jeep Compass से रहेगा। इसके अलावा इसका कंपैरिजन हुंडई क्रेटा और किया सेल्टोस के टॉप वेरिएंट से भी होगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आगे भी आपको ऐसी वीडियो मिलता रहेगा।